आज हम खजुरिया ग्राम पंचायद के एक टोले में खड़े हैं यहां परधान द्वारा घोर अन्यमित्ता किया गया है यहां चुकि जोपड़ी में रहने वालों को न सवचाले न आवास केवल अपने चहेतू को परधान द्वारा सवचाले और आवास दिया गया है जबकि यह लगभग 5000 अबादी का यह टोला ग्राम पंचायद यह जार अबादी का यह टोला इसमें लगभग 1500 परिवार निवास करते हैं लेकिन इस ग्राम पंचायद में एक भी सवचाले भारत सरकार के द्वारा चलाये जा रहा है अबियान के तहत प्रधान ने एक भी सवचाल नहीं बनवाया है जो भी बनवाया है कुछ ग्रामिड़ों द्वारा बताए गए कि अपने चहेतों को ही बनवा करके कोरम पूर्ती कर ली गई है हलो पुलाम खीकवा आप पलोनार नियो जह से निय धर है आप फिर प्रवना आउता नहीं सही जाओ तो नहीं साथ कि अब प्रवना भोजन परूंगों कर दिशिर किया आपके परिवार में कौन-कौन है बान या दोस्वे को थी आवास मिला है अपको सरकारी आवास भी नहीं मिला है और सावचाले मिला है प्रधान जी से कभी बोली कितनी बार वो कही है सुनते नहीं है सुनते नहीं है काड है आप कुराशन काड है कार टनाई बबाक यह उत्थी वा सूची कि परिवार में कितने लोग है अब पांच यूनिट का मिलता है रासा हूं तजा का नाव हो आप केतना दिन से गाव में रोड़ा निमास करनी आपके पास कौन कौन सुविधा सरकार करें किया मिला है कि आपको मिला है नहीं मिला है आप नहीं मिला है राशन कार नहीं बना है इसके पहले राशन काड था था बहुत पहली बापकी जबाने लें सब्सक्राइब ल्यक्ति और उल्यक्ति अधर क्या मिला है गया था आपका काड चीन लिए गया तो जो काड फेल हो गया था भख नहीं किया सुवाडा कड्ब नहीं बना है यहांद लड़का चोटा से चाहा है अब है कभी नहीं है कर दो पूछने के लिए आये कभी नहीं आप ने कभी परधान सी पर आदमी से आपके सरकार्द वार का का सुब्दा मिलल वार कुछ ने खेंग एक परिवार में परिवार में कौन कौन हैं हम परधान जी से कभी कही है आपको कौन सी सरकारी सुविधाय परदान जी द्वारा परात की गई मेरा नाम जहांगीर अनसारी है मैं खजरे नमर दू कि रहने वाला हूँ अभी तक परदान जी के तरफ से हमारे वहां कोई भी सुब्दा नहीं मिला है सौचाले भी नहीं मिला है आवास आपको प्रधान जी दिये थे कि सर्वे हुआ है कि नहीं हुआ अभी अभी नहीं कभी नहीं मिला है हमको अभास घर में कौन को रहा है हम है हमारे अब्बू है हमारे बहन है हमारे माता जी है हमारे पलिवार है हमारे एक बच्ची है